दोस्तों, धर्म संसद में क्या हुआ ये हम सब अच्छे से जानते हैं। कैसे मुस्लिमों के नरसंहार की बात की गई, गांधी जी को गाली दी गई, गोडसे की जय जयकार की गई, जिसको लेकर पूरा देश इसके खिलाफ था। लेकिन बीजेपी वाले और कुछ संघी विचारधारा के लोग इस पाखंड के साथ दिखे। लेकिन अब जो इसको लेकर विदेशों में हुआ वो इस पाखंड पर ना बोलने वालों पर करारा तमाचा है। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ ईशा नेगी और आप देख रहे हैं the nation. दरअसल हरिद्वार में आयोजित हुई धर्म संसद के खिलाफ विदेशों में रह रहे प्रवासियों ने जबरदस्त गुस्से का इजहार किया है। दक्षिण Africa, Australia, America, Britain, Netherland, Germany, New Zealand के साथ साथ कई मुल्कों में रह रहे हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई समुदाय के लोगों ने 8 जनवरी को ट्विटर पर hashtag stop Indian Muslim genocide नाम से हैशटैग चलाया और धर्म संसद में भाषण देने वाले वक्ताओं की गिरफ्तारी की मांग की। इस दौरान प्रवासी भारतीयों के समूह ने कहा कि इस धर्म संसद में कही गई नरसंहार की बातों के खिलाफ दुनिया भर से मजबूत आवाज उठनी चाहिए। दलित सॉलिडेरिटी फोरम से जुड़ी डॉक्टर रोजा ने कहा कि भारत में बन रहे हालात को लेकर दुनिया को दखल देना चाहिए। पोइटिक जस्टिस फाउंडेशन ने अपील की है कि मानवता से मोहब्बत करने वाले लोगों और देशों को भी इसमें तुरंत दखल देना चाहिए। दक्षिण एशिया एकता समूह के प्रवक्ता मुक्ति शाह ने कहा कि हम लोग उसी तरह एक नरसंहार का रोड मैप बनता हुआ देख रहे हैं जैसा जर्मनी में हुआ था। डॉक्टर हारून कासिम ने कहा कि भारत मुसलमानों के नरसंहार के कगार पर खड़ा दिख रहा है। दीपक जोशी ने कहा कि संघ परिवार के मुसलमानों, ईसाइयों और दलितों से जो नफरत है उसका वैश्विक स्तर पर पर्दाफाश होना चाहिए। अमेरिका के संगठन हिंदूज फॉर ह्यूमन राइट्स से जुड़ी सुनीता विश्वनाथ ने कहा कि दुनिया भर में रह रहे भारतीयों, विशेषकर हिंदुओं को भारत में बन रहे भयावह हालात के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए। हरिद्वार के धर्म संसद के वीडियो सोशल मीडिया पर मौजूद है। बजाय इसके पुलिस ने कोई गिरफ्तारी इस मामले पर नहीं की है और सिर्फ एफआईआर दर्ज की गई है। दुनिया भर में रह रहे प्रवासी भारतीयों की ओर से मीडिया को जारी बयान में कहा गया है कि भारत सरकार अधिनायकवाद में डूबी हुई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नरसंहार की बयानबाजी पर चुप हैं और इससे नफरत फैलाने वाली ताकतों को बढ़ावा मिल रहा है। प्रवासी भारतीयों ने कहा कि वो इस पर चुप नहीं बैठेंगे, वैश्विक समुदाय को भी इसके खिलाफ आगे आना चाहिए। दुनिया भर में फैले प्रवासी भारतीयों के 28 समूहों ने अपनी आवाज उठाई है। इनमें International Council of Indian Muslims, Dalit Solidarity Forum, Hindus for Human Right जैसे शामिल हैं। सीजेआई एनवी रमना ने सोमवार को कहा कि शीर्ष अदालत इस मामले में सुनवाई करेगी। उन्होंने ये बात कांग्रेस के नेता कपिल सिब्बल की ओर से दायर याचिका के जवाब में कही। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि इस तरह की बातों को नजरअंदाज कर देना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि हमने आपको वीडियोस में भी दिखाया था पहले कि नितिन गडकरी ने ये बात कही थी। गडकरी ने एनडीटीवी से बातचीत में कहा कि इस मामले में कानून अपना काम करेगा, हमें सभी धर्मों के प्रति सम्मान रखना चाहिए और किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए। वहीं हरिद्वार के धर्म संसद में हिंदू रक्षा सेना के प्रबोधानंद गिरी, यति नरसिंहानंद सरस्वती, जितेंद्र नारायण, वसीम रिजवी जो कि पहले था, उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ नफरती भाषण दिए और नरसंहार की बातें कही। प्रबोधानंद गिरी की फोटो कई बीजेपी नेताओं के साथ सोशल मीडिया पर भी सामने आ चुकी है। इनमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शामिल है और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी इनके साथ शामिल हैं। तो देखा दोस्तों आपने कैसे ये बीजेपी नेता इन पाखंडियों के साथ नजर आ रही हैं, उनका समर्थन देते हुए साफ नजर आ रहे हैं। लेकिन विदेशों में इसकी किरकिरी होने के बावजूद भी इस पर अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। वहीं अब ये मामला कोर्ट पहुँच गया है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट जल्द सुनवाई को भी तैयार हो गया है। प्रमुख न्यायाधीश एनवी रमना ने कहा कि हम मामले की सुनवाई करेंगे। इस मामले को लेकर शीर्ष अदालत में हुई घटनाओं पर एक जनहित याचिका दायर की है। देश के नारे सत्यमेव जयते से बदलकर सष्ट्रमेव जयते हो गए हैं। सीजेआई ने कहा कि कोर्ट इस पर गौर करेगा। उन्होंने पूछा कि क्या इस मामले में पहले ही जाँच नहीं हो चुकी है। इस पर सिब्बल ने बताया कि मामले में सिर्फ एफआईआर दर्ज हुई है, ना कोई कार्रवाई हुई, ना गिरफ्तारी। आखिर में सीजेआई ने कहा कि वो इस मामले को सुनेंगे। बता दें कि पटना हाईकोर्ट की पूर्व जज जस्टिस अंजना प्रकाश और पत्रकार कुर्बान अली ने दाखिल की थी ये याचिका और याचिका में मुस्लिमों के खिलाफ हेट स्पीच के एसआईटी से स्वतंत्र, विश्वसनीय और निष्पक्ष जाँच की मांग की गई है। साथ ही हेट स्पीच सुप्रीम कोर्ट के तहसीन पूनावाला मामले में जारी आदेशों के पालन कराने की मांग की गई है। उन्होंने 17 और 19 दिसंबर 2021 के बीच अलग-अलग दो कार्यक्रमों में दिए गए हेट स्पीच से संबंधित मामलों में तत्काल हस्तक्षेप की मांग करते हुए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। पहला हरिद्वार में यति नरसिंहानंद द्वारा आयोजित और दूसरा दिल्ली में हिंदू युवा वाहिनी द्वारा आयोजित कार्यक्रम। हरिद्वार में 17 और 19 दिसंबर को धर्म संसद में हेट स्पीच के खिलाफ याचिका में कहा गया कि ये केवल हेट स्पीच नहीं बल्कि पूरे समुदाय की हत्या के लिए खुला ऐलान के समान था। इस हेट स्पीच ने लाखों मुस्लिम नागरिकों के जीवन को खतरे में डाल दिया है। हेट स्पीच हमारे देश की एकता और अखंडता के लिए गंभीर खतरा है। लेकिन करीब तीन हफ्ते बीत जाने के बावजूद पुलिस अधिकारियों द्वारा इस पर कोई भी अभी कार्रवाई नहीं की गई है और अधिकारियों द्वारा कोई प्रभावी कदम नहीं उठाया गया है। पुलिस की निष्क्रियता न केवल हेट स्पीच देने की अनुमति देती है बल्कि ये भी दर्शाती है कि पुलिस अधिकारी वास्तव में सांप्रदायिक हेट स्पीच के अपराधियों के साथ हाथ मिला रहे हैं।
याचिका में दिल्ली में हुए हिंदू युवा वाहिनी के कार्यक्रम की भी जाँच की मांग की गई है। याचिका में केंद्रीय गृह मंत्रालय, दिल्ली पुलिस कमिश्नर और उत्तराखंड के डीजीपी को पक्षकार बनाया गया है। आपको बता दें कि हरिद्वार में पिछले महीने एक धर्म संसद का आयोजन किया गया था, जिसमें विशेष धर्म संप्रदाय के खिलाफ हेट स्पीच दिए जाने का मामला दर्ज है और मामला सामने आया था। इस केस में उत्तराखंड पुलिस ने वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण त्यागी और अन्य खिलाफ केस दर्ज कराया था। वहीं पुलिस ने जानकारी दी थी कि सोशल मीडिया पर धर्म विशेष के खिलाफ भड़काऊ भाषण देकर नफरत फैलाने संबंधी वायरल हो रहे वीडियो का संज्ञान लेते हुए वसीम रिजवी उर्फ जितेंद्र नारायण त्यागी, त्यागी और अन्य के विरुद्ध कोतवाली हरिद्वार में धारा एक सौ तिरपन आईपीसी के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत किया गया है। दोस्तों, आपको याद होगा कि हरिद्वार में जो ये कार्यक्रम था वो तीन दिन तक चलाया गया था। इस कार्यक्रम में तमाम लोगों ने बहुत ही भड़काऊ भाषण दिए थे। वह इसमें हेट स्पीच का वीडियो वायरल होने के बाद पूर्व सेना प्रमुखों, कार्यकर्ताओं और बहुत से लोगों ने विवादित भाषण के तीखे शब्दों से न केवल निंदा करते हुए कार्रवाई की मांग की थी, बल्कि उन लोगों को और उन अपराधियों को गिरफ्तार करने की भी मांग की थी। वहीं तृणमूल कांग्रेस नेता और आरटीआई कार्यकर्ता साकेत गोखले ने इस मामले में आयोजकों और वक्ताओं के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की थी, लेकिन इसके बावजूद भी अभी तक इसमें कोई गिरफ्तारी नहीं हो पाई है और अभी तक इसमें किसी को भी गिरफ्तार करने की बात नहीं कही गई है। तो।